जैश्री महांकाल, जैश्री महांकाल दोस्ताब सभी का आपके अपने चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत स्वागत है और आपका बहुत आभार है आप जो प्यार और सपोर्ट हमारे इस चैनल को प्रदान कर रहे हैं आपका दिल से बहुत धन्यवाद आज हम बात करने वाले हैं कि भगवान की क्रपा के कौन-कौन से संकेत हमें मिलते हैं और जिवन में अच्छे दिन आने से कुछ अच्छा सूब होने से पहले हमें कौन-कौन से संकेत मिलते हैं ये टॉपिक इसले भी महत्पूर्ण है आज के इस यूग में कि बहुत सारे जाता की विश्य को लेकर कमेंट्स करते हैं कि हम पर इश्वर की करपा नहीं है, हम पर भगवान की करपा नहीं है और बहुत सारे भगवान की करपा कैसे हम पा सकते हैं, हम पर भगवान कब रहम करेगा और ना जाने कितने सारे कमेंट्स इस रिलेटेट पूछ तो इस पूरे वीडियो में हम इसी पर चर्चा करें और यह विशय आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्पुन है आपके जीवन के लिए और आपके जीवन के सकारत्वकता के लिए तो इस वीडियो को हम आगे बढ़ाए चैनल को थोड़ा सा आगे ले चाये हम बात को उससे पहले एक छोटा सा निवेदन है मेरा कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है ये चैनल से आप नहीं जुने हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें कमेंट्स में आप ओम नमशिवाय जैशिव शंबू हर हर महादेव जो भी आपका मन हो अगर आपने खुली का अनलसिस हमसे करवाना चाहते तो इसक्रीन के उपर नमबर चली रहें आप वॉट्सप पर अपोर्मेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं उसका शुल्क लागोए दोस्तों अब शुल्क पे करके बात कर सकते हैं अब हम आते हैं मुद्दे के उपर हर एक आि दो आपि जो भी मन में प्रश्ण उठता है कि हम पर घगवान की करपा है या नहीं तो वह एक पहले बात जान ले किस संसार में रहने वाला प्रत्येक प्राणि जो एस जीमन में जी रहा हैं। उन सब पर बाबा भौले-थी क्युर की बौहत करपा है क्योंके उनकी कर के बिना हम इस संसार में आई ही नहीं सकते हैं तो ये बाद अपने दिमाग से निकाल दे बस सर्त यहां से बहुत सी बातों को बहुत गंबीरता से अब समझना बारीकी से कि होता ऐसा कि हमारी नकारत्मक्त हमारी नेगिटिविटी जो है वो हमारे दिमाग मस्तिष्क पर इतनी हावी हो जाती है कि हम चीजों को सही तरीके से देख ही नहीं पाते हैं सही तरीके से उनका आकलन नहीं कर पाते हैं और उस सही तरीके से देखना और आकलन की नहीं आकलन करने की वज़े से हम खुद negativity के जंजाल में फस जाते हैं हम कर्मता के और फस जाते हैं हम गलत कार्यों के और फस जाते हैं और हम उससे निकलना चाहते हैं तब हम इश्वर को याद करते हैं और तब ये बात हमारे मन में खड़ी होती है कि हम पर इश्वर की करपा है या नहीं है इसलिए अपने आप में इश्वर का जब हमेशा continue रखें, आप ओम नमाशिवाय, ओम नमाशिवाय का मन के अंदर जब चलने दे, बाकि सब वो चीजे देख लेंगे, और इश्वर भगवान वो विस्वास का विस्वास है, जितना प्रगाड, जितना मजबूत आपका जादा और उससे सकारत्मक विस्वास इश्वर का आप पर होगा, यह आपके हाथ में है, यह पैमाना जो है, यह आपके हाथ में नकी इश्वर के हाथ में है, तो यह बात अपनी गांड बांद के बांदे, दूसरा है कि जितने भी होसा के वेशन नसा ना करें, होसा के तो इश्वर की क्रपा हम सब व्यक्तियों के उपर हैं, हम सब पर इश्वर की बहुत क्रपा हैं, ये बात गांठ पान लें